बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel bilal programmer। Friends, आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं if else if statement. जिस तरह हम लोगों ने if statement पढ़ा था ना, फिर हम लोगों ने if else पढ़ा था, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं if else if statement. बहुत ही आसान Statement है। अगर आपको इफ़ की अच्छे से समझ थी तो आप आपने if else कर लिया, अगर आपको if else की बहुत अच्छे से समझ आ गई तो if else if आप लिए, आपके लिए उससे भी ज़्यादा आसान। इसके अंदर हमारे पास क्या होगा, the if else statement can be used to choose on block of statement for from many blocks of statement. याद रखें, थोड़ा सा रिमाइंड करा दूं, जो अकेली इफ़ थी वो वन डिसीजन मेकिंग थी, if else जो थी वो टू वे डिसीजन मेकिंग थी, और जो if else if जो है वो मैनी, बहुत सारी, बहुत सारी कंडीशन में से एक को पिक करेगी। It is used where it is used when are many options and only one block of statements should be executed on the basis of condition. इनमें से हम लोग तब यूज़ करेंगे जब हमारे पास एक कंडीशन ट्रू होगी, उसको ही पिक कर लेगा। इसका सिंटैक्स देखते हैं, फिर आपको समझ आएगी। समटाइम थ्योरी की समझ नहीं आती, प्रोग्राम प्रैक्टिकल की समझ आ जाती है। हमारे पास सिंटैक्स है इनिशियलाइजेशन। इनिशियलाइजेशन क्या होती है? प्रोग्राम की इनिशियलाइजेशन। जिस तरह हमारे पास ये सारी इनिशियलाइजेशन है, सारी की सारी ये इनिशियलाइजेशन। सिंटैक्स है इनिशियलाइजेशन, इफ़ की कंडीशन हम लोग ने ऑलरेडी जानते हैं कि इफ़ की कंडीशन होती है, उसके बाद हम लोग Statement लिखते हैं, उसके बाद हम लोग लिखेंगे एल्स if। क्या लिखेंगे? एल्स if, फिर उसके अंदर कंडीशन, क्योंकि हमने कहा मल्टीपल कंडीशंस होती हैं। The if statement can be use to choose on block of statement from many block of statement. बहुत सारे ब्लॉक, ब्लॉक में से हम लोग जो है, जो है मैचिंग वैल्यू को पिक करेंगे। यानी कि हमारे पास एक ये भी कंडीशन है, एक ये भी कंडीशन है, एक ये भी कंडीशन है, फर्दर और कंडीशनें भी आ सकती हैं। उनमें से जो कंडीशन सही होगी उसको पिक करेंगे और उसकी Statement को प्रिंट करवा देंगे। और लास्ट में हम लोग लिख देंगे एल्स, उसके बाद हमारे पास Statement ये आ जाएगी कि अगर हमारे पास Statement नंबर अगर हमने ये वाली प्रिंट करवानी है ना, ये वाली, इस, ये हमारे पास ट्रू हो रही है, देन क्या होगा कि प्रोग्राम स्टार्ट होगा, सबसे पहले इस इफ़ के पास आएगा, इफ़ इसके पास मिल जाए वो वैल्यू जो हमें कंडीशन चाहिए सेटिस्फाई हो जाए तो ये Statement प्रिंट हो जाएगी, अगर नहीं तो वो आगे चली जाएगी, एल्स इफ़ के पास आ जाएगी। अगर वही चीज़ एल्स इफ़ के पास पड़ी है तो वो प्रिंट हो जाएगी, अदरवाइज क्या होगा, वो नेक्स्ट चली जाएगी एल्स इफ़ के पास, अगले एल्स इफ़ के पास। अगर इसके पास वही चीज़ पड़ी है तो वो क्या होगा, ये Statement प्रिंट करा देगा, अदरवाइज नहीं पड़ी। इस तरह नंबर ऑफ कंडीशंस जितनी हमें चाहिए वहाँ, वहाँ तक ये चेक करेगा, लास्ट में आगे ये चेक करेगा एल्स, एल्स के बाद चला जाएगा Statement। Statement में क्या होगा कि भाई जो आप लोग फाइंड करना चाहते हो वो इसके अंदर है ही नहीं, आप आउट ऑफ रेंज जा रहे हैं, आप आउट ऑफ बाउंड्री हैं, जो आपको चाहिए वो यहाँ पर मौजूद ही नहीं है। ये होता है if else if statement, इसी को हम लोग फ्लो चार्ट बोलते हैं और इसी को इसकी वर्किंग बोलते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर जो है समझ आ गया होगा if else if statement का। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके काफ़ी सारे प्रोग्राम बनाएंगे। तो अपना ख्याल रखें, तो हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।